दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं बात करूँगा डी नैम्रोस की स्ट्रगलिंग लाइफ के बारे में कि किस तरह से उन्होंने अपनी लाइफ में प्रॉब्लम्स को फेस किया और उन्हें हटा कर आगे बढ़े चली दोस्तों शिरू करते हैं दोस्तों डीन आम्रोस का जन्मुआ था 7 दिस्टमबर 1985 को सिंसिनेटी ओहायो में वो दिन बहुत खास था और बच्पन से ही डीन आम्रोस को बहुत पसंद थी रेसलिंग और धिरे धिरे उन्हें रेसलिंग को अपनी जीवन का हिस्सा बना लिया था जिस जगे डीन आम्रोस रहते थे वो जगे काफी खतरनाक थी लेकिन अपने रेसलिंग करियर पर डीन आम्रोस ने कभी भी उसका बुरा साया नहीं पढ़ने दिया दीन एमरोस ने अपनी बेकार जिंदगी से निकलने का फैसला कर लिया था जिसका रास्ता रेसलिंग से होकर गुजरता था और यह आज ए कहना गलत नहीं होगा कि आज दीन एमरोस अच्छी लाइफ जी रहे हैं तो उसकी वज़े रेसलिंग ही है दोस्तों दीन एमरोस को उनके स्कुल से निकाल दिया गया था लेकिन उनके पास में रेसलिंग की एक काफी अच्छी खूबी थी और इसलिए उन्होंने इसके लिए ट्रेडिंग भी शुरू कर दी थी दरसल स्कूल के समय उन्होंने बहुत सारे रेसलिंग प्रोमोस देगे थे और उसके बाद में उन्होंने ठान लिया था कि उन्हें भी एक रेसलर बनना है दोस्तों रेसलिंग में करीर बनाने के लिए डीन एमरोस को एक जौब की भी जरुवत थी ताकि वो इसका खर्च निकाल सकें और इसके लिए Dean Ambrose ने कई तरह की दुकानों पर काम किया उन्होंने पॉपकॉर्ण बेचे, पेपर बॉय और खाना बेचने वाले तक का काम किया इससे उनकी रेसलिंग की ट्रेनिंग का खर्च आराम से निकल जाता था और इतना ही नहीं Dean Ambrose ने कुछ रेसलिंग प्रोमोशन के लिए भी काम किया जहां उन्होंने चीजों को जोड़ा और ठीक भी किया सन 2004 में Dean Ambrose ने रेसलिंग की दुनिया में कदम रखा जहांसे उनके जिंदगी की नई शुरुआत हुई पाइनली 2011 में जाकर WWE ने Dean Ambrose को साइन किया Dean Ambrose बच्पन से ही सबसे हट के रहे हैं और इसलिए उनका रिंग में अंदाज भी अलग ही दिखाई देता है Dean Ambrose का बच्पन क्राइम और वेकार जिंदगी के साय में गुजरा और आज भी उसका असर उन पर काफी दिखाई देता है लेकिन एसी जिंदगी से बाहर आना और इतना स्ट्रगल करके आगे बढ़ना एक काफी बड़ी बात होती है जो की हर कोई नहीं करके दिखा सकता है और 2012 में Dean Ambrose ने अपने Shield Brothers के साथ में डेब्यू किया जहाँ पर उन्हें ने राइबेफ पर अटेक किया उसके बाद में उन सभी का performance इतना शांदर था क्यों उन्हें सिंगल रन कराया गया उस समय Dean Ambrose हमारे United States Champion भी बने 2016 में Roman Rings और Seth Rollins का मैच हुआ था Money in the Bank में जहाँ पर Seth Rollins ने हरा दिया था Roman Rings को मैच के बाद में Dean Ambrose आते हैं और cash in कर लेते हैं अपना Money in the Bank and बन जाते हैं हमारे New WWE Champion उस राध Dean Ambrose ने सबको शौक कर दिया था और इससे पहले Dean Ambrose हमारे Intercontinental Champion भी रह चुके हैं Dean Ambrose को wrestling की दुनिया में लगबग 14 years हो चुके हैं वो जो भी चीज ठान लेते हैं उसे करके दिखाते हैं और यह उन्हेंने साबित भी कर दिया दोस्तों WWE में आने से पहले Dean Ambrose ने TNA Try Out भी किया था और उससे पहले CZW नाम की कमपनी में काम किया था जहाँ पर बहुत खतरनाग Gladiest Fights भी होती थी और इन Fights को लड़ने के लिए काफी Guts की जरूरत होती है और कमजोर दिल वाले ऐसा नहीं कर सकते Dean Ambrose को इसलिए Lunatic Fringe भी कहा जाता है जिस बंदे के पास में कभी खाने के लिए कुछ नहीं होता था आज वो साल भर में तरीबन एक मिलियन डॉलर से उपर की कमाई करता है और ये सब हुआ इनके हार्ड वर्क एंड डेडिकेशन की मज़े से इनका लुक्स, इनकी स्टाइल, इनका इंट्रेंस और इनका रेसलिंग करने का तरीका इनकी माइक स्किल्स सबसे हटके है हमें उनका जलवा देखने को मिलेगा रिंग के अंदर तो दोस्तों कैसी लगी है वीडियो, आई होप अच्छी लगी होगी तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ उस बगल वाले बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि डवड़वी की न्यूस और अपडेट्स आप तक पहुशती रहेंगे सबसे पहले तो दोस्तों मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में